जोगो question है हमार पास consider 1 plus x plus x square whole power 2n is equal to sum of r equal to 0 से 4n तक ar x power r where a0, a1, a2, a4n, 4n तक जाएगा are real numbers and n is a positive integer on the basis of above information answer the following questions पहला दे रखा है value of a2 is एक काम करते हैं n को न 1 रखते हैं हमने क्या क्या put किया n is equal to 1, अब देखते ही क्या बन जाएगा 1 plus x plus x square के power 2 is equal to sum of r is equal to 0 से 4 तक ar x power r क्योंकि n को 1 रखा है, अब इसका whole square देख लो क्या आएगा 1 plus x square plus x power 4 plus 2, 1 into x plus 2, x into x square plus 2, 1 into x square और यह क्या हो जाएगा मार पास, 0 से लेके 4 तक, a0 x power 0, a1 x power 1 plus and so on, a4 x power 4 तक जाएगा ठीक है, हमने n को क्या रखा था, 1 रखा था, ध्यान रखना, अब देखो, यहां से जो बनता है हमार पास, 1 plus 1x square यह रहा, और 1x square यह रहा, तो कितना हो क्या, 3x square plus x power 4 plus 2x plus 2x cube is equal to, a0, x power 0 यहने की 1, a1 x, a2 x square, a3 x cube and a4 x power 4, टीक है, अब देखो, यहने क्या है, the value of a2, a2 की value क्या है, a2 मतलब coefficient of x square, तो a2 क्या हो जाएगा हमार पस, x square का coefficient यहने की कितना हो जाएगा, 3, है न, अब यहां पे न, n को, इसमें भी n को क्या रख देजाए, 1 रख देजाए, जो पहला option है हमारा, n को 1 रखो, जब n को 1 रखोगे तो कितना हो जाएगा, 3 plus 1, 4, 4C2, भाई 4C2 कितना होता है, 4 into 3 upon 2, 6 होता है यह भी नहीं होगा, ठीक है, third option क्या है हमारे पास, c, यह है 2n plus 1, c2, n को 1 रख दो तो कितना हो जाएगा, 3C2, and 3C2 कितना हो जाएगा, 3 into 2 upon factorial 2, कितना रख 3 आ रहा है, यह भी 3 आ रहा है, है न, तो हमारे पास option क्या हो c option हो गया, अब इसी में न, हमारे पास एक और पार्ट भी है, ठीक है, उसे देखते हैं वह हम अगले उस वाले वडियोगे